नमस्कार मैं हूँ किरन आप देख रहे हैं निउस टाइम निशन वक्त हो चला है देश प्रदेश से जुड़ी कुछ खास कबरों का देश के करीब 25 राजियों में भयंकर बारिश से लोग बेहाल हैं पताया जा रहा है कि अब तक बाड़ और भुस्कलन जैसे हाथसों में 218 लोगों की जान जा चुकी है यूपी में बारिशना होने से इटावा और महराज गंज में लोगों ने तोटके अपनाने शुरू कर दिये हैं आपको बता दे महराज गंज में सदर विधायक जैमंगल कनौजिया को लोगों ने कीचर से नहलाया वहीं इटावा में महिलाओं ने खेट में हल चलाया और इंद्रदेव को मनाने के लिए गीत भी गाए सुल्तानपुर में जिलादिकारी रविश Professor ने जनता दर्शन में आये फरियादियों की समस्या सुनि इस दौरान जिलादिकारी ने संबिंदी तधिकारियों को निस्तारण के लिए जरूरी दिशा निर्देश भी दिये सुल्टानपूर में एस्पी ने पुलिस कार्याले में जनता की समस्यां सुनी और सभी संबंधित अधिकारियों को जल्द से जल्द मामला निप्टाने के दिशा निर्देश दिये अमेठी में पुलिस अधिक्षक इला मारंच जी ने कैंटीन का निर्देश दिये में जल्दिकारी राकेश कुमार विश्ण ने मुसाफिर खाना के सूरपुर काशिपूर और पिंडारा करनाई गाउं में निर्देश दिये इस दोरान डीम ने अमरित सरोवर, गौशाला, निर्माडाधीन, आई टी आई सडक और पेजल परी योजना के मद्दे नजर करवचारियों को आवश्यक दिशन इर्देश दिये ड्राइबरेली में बच्रामा से लाल गंज हाईवे आते वक्त एक खाली लोडर बेकावू होकर पलट गया इस हाथ से में ड्राइबर ने कूद कर अपनी जान बचा लिए अयुद्या में स्वर्ग द्वार पर बने हनुमंत सदन मंदिर के महंत राजाराम दास चुने गए इस मौके पर भंडारे का आयोजन भी किया गया बहराईच में महामना मालवीय मिशन ने गायतरी चेतना केंडर मैदानी बाबा आश्रम में गुरू पूर्णिमा मनाई इस दोरान गायतरी मंदिर परिसर में पर्यावरण संगोष्ठी का आयोजन भी किया गया बहराईच में अपर पुलिस अधिक्षक ग्रामीर अशोग कुमार ने कावर यात्रा और सावन के मद्दे नजर मरी माता मंदिर का निरिक्षन किया इस दोरान मंदिर के कर्मचारियों को आवशक दिशा निर्देश पी दिये गए आपको ये खबरे कैसी लगी हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं अगर आप ये खबरें फेस्बूक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें इसके अलावा अगर आप इन खबरों को यूट्यूब के जरीए देख रहे हैं और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकान जरूर दबाएं और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें